नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर सावन बुधवार के दिन करें ये सरलसा उपाय भगवान श्री गणेश के आशिरवाद से इतना धन आएगा कि साथ पी ही भी करेंगी आपकी पैसों पर राज बुधवार का दि का आशिरवाद हासिल करना चाहते हैं तो आपको इस सावन बुधवार के दिन उन सरलसे उपायों को कर लेना चाहिए जो हमारे धर्म शास्त्रों में लिखा हुआ है क्योंकि इस जेश्ट बुधवार के दिन आप थोड़े से मूं का वह उपाय करते हैं जिसके बारे में आपको हम बताने जा रहे हैं आपको भगवान श्री गणेश के साथ माता रानी जी का वरदान और वो आशिरवाद मिलेगा जिसके और आपके जीवन में आपकी मनचाही नौकरी आपको मिलेगी आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा संतान आपको हासिल होगी जीस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए परिशान थे वह प्रॉपर्टी आपकी हो जाएगी कुल मिलाकर जीवन के हर कदम पर आपक गया है हर मांगलिक काम में देवी देवताओं की पूजा करने से पहले सबसे पहले भगवान श्री गनेश की पूजा जाती है इसलिए भगवान श्री गनेश को प्रथम पूज भी कहा जाता है वैसे तो कई ग्रंथों में भगवान श्री गनेश को प्रथम पूज होने के क परन्तु आप अगर हर ग्रंथ को पढ़ते हैं, तो सब का साराश यही निकल करके आएगा कि भगवान गणेश की पूजा अगर किसी भी शुब कार्य से पहले की जाए, तो हमको उस कार्य में जरूर ही सफलता हासिल। इसके बाद वह व्यक्ति अगर मिट्टी को भी चूदें, तो मिट्टी को सोना बना देता है, जिसका कार्य को वह शुरू करेगा नहीं, उसको सफलता मिलेगी कुल मिलाकर उस व्यक्ति के जीवन से हर प्रकार की कठिनाईया समस्या अपने आप ही दूर हो जाएंगी, और वह व्यक्ति काम्याबी की हर उंचाईयों को चड़ता हुआ चला जाएगा दोस्तों ध्यान, रखिएगा यह बुधवार का दिन जो आया है, यह पूरे 21 साल बाद आया है इस दिन में, अगर हमारे बताये हुए सरल उपाय कर लिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं, मान के चल और मातारानी जी का आशिरवाद आज से आपके घर पर धन की वर्षा हो, आपके घर पर हर व्यक्ति को कभी भी कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े, आपके घर की बरकत हो, उन्नती हो भगवान श्रीगनेश और मातारानी जी आपके घर पर बास करने आये, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रग्धा और पूरे सच विश्वास के। देखिए दोस्तों हम आपको विडियो की शुरुवात में ही बता चुके हैं कि ये जो सावन बुधवार का दिन है यह एक महान बुधवार है मतलब यह कोई सामान्य सा बुधवार नहीं है इस दिन अगर आप थोड़ी सी भी पूजा पाथ उपाय करेंगे तो साक्षात भग तो आपको बहुत सरल से उपाय बताने जा रही हैं जिसको बस आपको सही महूर्थ पर करना है महूर्थ का मतलब यह होता है दोस्तों देखिए एक बात का समझ लीजिएगा महूर्थ का मतलब यह होता है कि सही महूर्थ पर अगर पूजा पाथ करली जाए तो माना यह जाता है कि हमारी पूजा तुरंत ही सिद्ध हो जाती है और उसका हमको लाब तुरंत ही मिल जाता है और आपको हम बता ही चुके हैं यह बुधवार का दिन पूरे 21 साल बाद आया है इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया खाली जाही नहीं सकती विफ परिवार का भला कर सकें। आपके घर की बरकत हो सके, उन्नती हो सके, आपके घर से हर प्रकार की परेशानी दूर चली। इसकी वजह से आप काम्याब नहीं हो पा रही है, आप मिहंत करते हैं, परिश्रम करते हैं, परन्तु आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, बहुत सरलसा उपाय बताया गया है हमारे हिंदू धर्म में जोमा। बुधवार के दिन आपको जरूर ही करना चाहिए, भगवान गणेश जी का आशिरवाद हासिल करने के लिए, तो देखिए दोस्तों गाय को हिंदू धर्म में देवी तुल्य माना गया है, हिंदू में गाय की पूजा की यदी ऐसे में आप सावन के बड़े बुध बाहर के दिन किसी भी गाय को हरी घास खिला दे तो मान के चलिए, आपके जीवन में चल रही दरिदर्ता का जो प्रकोप होगा, वो धीरे धीरे नाम मात्र हो जाएगा, यहाँ पर आपको भगवा अगर मा बुधवार के दिन खिला दिया जाए, तो इससे आपकी दरिदर्ता सौभाग्य मिल जाती है, दूसरा उपाय है, दोस्तों बुध ग्रह की मजबूती का उपाय, बुध ग्रह जीस भी व्यक्ती का मजबूत होता है, मान के चलिए दोस्तों वह व्यक्ती किसी भी का उस कार्य में उस व्यक्ति को सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता है तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बुध्ग्रह मजबूत हो जाए तो एक महान उपाय हम आपको बताने वाले हैं अरे जो बहुत सरलसा उपाय है और उसको आप करते हैं तो मान के चलिए जरूर ही आपका बुध्ग्रह मजबूत हो जाएगा आपकी पूजा घर पर अगर भाग भगवान श्री गनेश की मूरती है तो अच्छी बात है मूरती नहीं है तो एक काम कीजिएगा सफेद रंग की मूरती भगवान श्री गनेश की जरूर ही ले आए अब आपको करना यह है दोस्तों भ प्रत्येक बुधवार को आप यह क्रिया करते हैं, तो मान के चलिए जरूर ही आपका बुधग्रह मजबूत हो जाएगा, आप अपने कार्य संबंधित जो भी निर्ने लेंगे यहाँ पर साक्षात भगवान गणेश का आपको आशिरवाद मिलेगा, और आप अपने कार्यों में सफल होते चले जाएंगे, तीसरा उपाय एक ऐसा उपाय है, दोस्तों जिसको अगर आप करते हैं, तो मान के चलिए आपके जीवन में धन हासिल लिए बहुत आसान हो जाएगी और धन आने, कि सारे रास्ते खुल जाएंगे मान लीजिए, दोस्तों पहले आपके पास फिर्धन आ रहा था फिर्धन, आते आते बंध हो गया, तो इसका कारण क्या हो सकता है, इसके कई कारण हो सकते हैं, कि जरूर आपने ऐसी कोई गलती कर दी है, जिसकी वजह से भगवान गनेश का आपको आशिरवाद नहीं मिल पा रहा है, माता लक्षमी जी आपसे रुष जाने के बाद एक बार गनेश चालिसा का पाठ जरूर ही कर लीजिएगा इस माह बुधवार को ऐसा, करने भर से आपको भगवान श्री गनेश के साथ माता लक्षमी जी का वरदान मिलेगा आशिरवाद, मिलेगा और जो भी आपके साथ दिक्कते हैं, धन संबंधित वह ख पड़ गया, अब आप इस चीज से बहुत परेशान हैं, तो दोस्तों आपको बस वही करना है, जो आपको हम बताने वाले हैं, यहाँ पर आपको साक्षात भगवान श्री गनेश और माता रानी जी का वरदान मिलेगा एक लोटा आप, लोगों को ध्यान रखना है, दोस्त बैठे हो, उस मुंकी दाल को उनको दान कर देना है, ध्यान रखियेगा दान दाएं हाथ से करना होगा आपको, अगर आप आपने इतना भर कर दिया, तो आपके व्यापार में जो भी बाधाएं दिक्कते हैं, जिसकी वजह से आपका व्यापार ठप पड़ा हुआ है, वह वापस से दौर पड़ेगा, चल पड़ेगा चौथा उपाय बताने आ रही हैं, जो हम आपको वह हैं, नौकरी हासिल का महा उपाय अगर आप नौकरी की तयारी कर करके ठक चुके हैं, परंतु आपकी, नहीं लग रही है, आप अपने जीवन में इस चीज को लेकर बहुत परिशान हो गए हैं, आप यह देख रहे हैं, आप से कमजोर व्यक्ती की नौकरी लग गई, तो आपको क्या करना चाहिए, एक मा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह कर लीजिए, जो सिर्फ बुधवार के दिन अगर आप कर लेते हैं, तो भगवान श्रीगनेश और माता रानी जी का आपको आशिरवाद मिलेगा, और जरूर ही आपकी मनचाही नौकरी आपको मिल जाएगी, तीन नारियल खरीद के लाए ध्यान रखिएगा, जो यहां नारियल ले करके आ रही यह जटा, वाला नारियल होना चाहिए, उसमें पानी-पानी वाला नारियल हो पानी में बहा दीजिए और तीसरे नारियल को किसी भी हवन कुंड में डाल दीजिए क्योंकि कल बहुत सी जगह है बहुत से मंदिरों में हवन कुंड जलेगा आपको बस इतना करना है शाम से पहले मान के चलिए जो भी बाधाएं जो भी दिक्कतें आपकी नौकरिया में आ रही थी वह बाधाएं करते हट जाएंगी और आपकी नौकरी आपको मिल जाएगी दोस्तों यह उपाय जरूर ही कर लीजिएगा अगर आप चाहते हैं कि भगवान श्रीगनेश और आपको माता रानी जी का वरदान मिले दोस्तों आखिरी उपाय बताने से पहले आप से हा लोगों को एक मुठी चावल, एक मुठी मूम की दाल, ग्यारा काली मिर्च, दो इलाइची लेनी है, इस पोटली को आपको मौली धागे से, बांध लेना है, अब आपको पूजा घर पर बैठना है, यहाँ पर बैठने के बाद एक दिया जलाना, है देसी घी का गाय के इसके बाद आपको ग्यारा बार गनेश चालीसा का पाठ करना है, इतना करने के बाद, या पोटली जो आपने बनाई है, इस पोटली को भगवान श्री गनेश के दाई चर्णों से छुआ करके अपने धन स्थान पर रख दीजिए, धन स्थान का मतलब है, अलमारी तिजोर हुआ चला आएगा, जो धन आएगा, वो रुकेगा भी टिकेगा, तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं, अगली विडियो जयमा लक्षमी